हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने लावा Z53 Android वाइल फोन में आप जो है shortcut to prevent ringing setting को enable कैसे कर सकते हैं यानि की on कैसे कर सकते हैं और यह shortcut to prevent ringing setting जो है enable करने के बाद यह setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं सबसे पहले आपको अपने वाइल फोन में setting पेज ओपन करना है टिक है setting फेज ओपन करेंगे आपको नीचे की आपशन देखने को मिलेगा sound पर सेलेक्ट करने अब हहाँ इहां पर आपको sound के इस पेज में नीचे की साइड आएंगे तो यहां पर आपको जो है shortcut to prevent ringing का यह option मिल जाएगा ठीक है इसे सेलेक्ट करना है अब यहाँ पर आपको जो है प्रिवेंट रिंगिंग के इस पेज में आफ का यह option मिलेगा इसके सामने यह बटन दे रखा है इस बटन को आपको सेलेक्ट करना है तो यह setting आपकी इनेबल हो जाती है अभी setting इनेबल होने के बाद यह setting काम कैसे करती है यह मैं आपको पूरी detail में बता देता हूँ तो आप नीचे की side में देख रहे है यह आपर vibrate और mute का यह दो option highlight हो चुके है अभी दोनों का use मैं आपको बता देता हूँ यह vibrate के option पर tick mark पहले से लगा call and notification will be vibrate ठीक है तो यह pop up आ गया था अभी setting काम कैसे करेगी कि जब भी आपके mobile phone पर कोई भी incoming call आएगा तो आपका mobile phone जो है वो vibrate करेगा ठीक है रिंग नहीं करेगा वाइबरेट करेगा आपका mobile phone और कोई भी notification आगर आपके mobile phone पर receive होगा तो आपका mobile phone जो है तब भी vibrate करे अगर आप mute पर select कर लेंगे और फिर आप जो है mobile का power button और volume का up button ठीक है उसी process को आपको द्वारा से करना है इस तरीकी से तो दोनों को एक साथ दमाएंगे तो नीचे देखे लिखा हुआ रहा है call and notification will be muted ठीक है तो अब यह setting कैसे काम करेगी कि अगर आपके mobile phone पर कोई भी incoming call आपका mobile phone ना तो vibrate करेगा नहीं रिंग करेगा एक तरीकी से silent हो जाएगा ठीक है mute हो जाता है तो अब जो है notification कैसे काम करेगा notification अगर कोई receive होगा तो आपके mobile phone पर तो आपका notification जो है नहीं कोई vibration create करेगा और नहीं कोई sound create करेगा वो mutely जो है sound receive हो जाएगा आपके mobile phone में notification ठीक है तो यह setting जो है कुछ इस तरह के से काम करती है preventing setting आप दोनों में से किसी एक का भी use कर सकते हैं ठीक है बार बार आप इसको भी change कर सकते हैं ठीक है